तो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में। तो आज की वीडियो हम आपको बताएंगे प्रधानमंत्री आवास योजना का जो नए लिस्ट जारी हुआ है उसे आप कैसे चेक करोगे, उसमें आपका नाम है या नहीं और इसकी योग्यता क्या होगी। तो योग्यता के साथ साथ आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि आपको कैसे आवास योजना में अपना लिस्ट चेक करोगे, तो उसके बाद में बात करेंगे ही करेंगे। आप कैसे ये पता करोगे कि आपको इसमें कितना मिलने वाला है और किस्त कब डलेगा, इसकी पूरी जानकारी देंगे। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट के। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं यहाँ पर official website पे आ चुका हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं अपने वेबसाइट ओपन करने के बाद pm aawas yojana, जैसे कि आपको पता है घर बनाने में असमर्थ गरीब परिवार को द्वारा यहाँ पर आर्थिक सहायता की जा रही है और सरकार की इस सहायक का माध्यम प्रधानमंत्री आवास योजना है। अतः इस योजना के अंतर्गत आपको आवेदन करने वाले नागरिक को घर बनाने के लिए सहायता राशि यहाँ पर प्रदान की जाती है। यहाँ पर गरीब परिवार के प्रति वर्ष यहाँ पर सहायक प्रदान के उद्देश्य से यहाँ पर योजना तेज़ी से चल रहा है, इसके आपको बता दें। अतः जिन्होंने इस योजना के अंतर्गत पिछले वर्ष यहाँ पर आवेदन किया था तो उनका योजना में लाभार्थी सूची में उसका जांच करना अतीव आवश्यक है, क्योंकि इस सरकार द्वारा लाभार्थी सूची में ही जिसका नाम होगा उसमें शामिल किया जाएगा। इस योजना के अंतर्गत पक्का मकान बनाने के लिए सहायता राशि दी जाएगी। ऐसे में यदि आप लाभार्थी सूची में नाम देखना चाहते हैं तो अब आपको वीडियो को एंड देखने है कि कैसे आप चेक करोगे, उसके बारे में आपको डिटेल में बताएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री आवास योजना का ग्रामीण लिस्ट कैसे देखोगे। तो आज ही भारत में ऐसे कई परिवार हैं आज भी जिनके पास स्वयं का पक्का मकान नहीं है, बनाने के लिए प्राप्त आपके पास उनके पास राशि नहीं है। इसलिए मोदी जी ने अपने 25 जून को यहाँ पर 2015 को प्रधानमंत्री आवास योजना लागू घोषणा की थी। बात बता दें आपको योजना के अंतर्गत तथा गांव शहर तथा दोनों क्षेत्रों में यहाँ पर देख सकते हैं निवास करने वाले गरीब असहाय परिवारों को यहाँ पर आपको एक लाख बीस हज़ार रुपया तथा ढाई लाख रुपये धनराशि यहाँ पर दी जाएगी। आपको ग्रामीण क्षेत्र में दो लाख यहाँ पर देख सकते हैं, सॉरी आपको ग्रामीण क्षेत्र में एक लाख बीस हज़ार और शहरी क्षेत्र में ढाई लाख। कई वर्षों से सफलतापूर्वक संचालित की जा रही है प्रधानमंत्री आवास योजना के माध्यम से अभी तक पूरे सरकार में लगभग दो करोड़ गरीबों को यहाँ पर पक्का मकान देने के लिए सहायता प्रदान कर चुकी है। यहाँ पर बता दें सरकार ने तीन करोड़ परिवार को यहाँ पर पक्का मकान करने का यहाँ पर लक्ष्य रखा है। हालांकि अभी लक्ष्य पूरा नहीं हुआ है, इसलिए सरकार ने योजना की आवेदन प्रक्रिया पर 31 दिसंबर 2024 तक बढ़ा दी गई थी। जो योजना आवेदन नहीं किए हैं उसको यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे इसके लिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं उसके बाद pm aawas yojana की आपको महत्वपूर्ण जानकारी है उसको आपको दे देते हैं, आपको बता देते हैं। आपको हम बता दें कि केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई यह प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण योजना के तहत लाभार्थी को घर बनाने के लिए एक मुश्त सहायता राशि नहीं दी जाती है। आपको इतना पता होगा, आपका आया होगा तो, बल्कि तीन किस्तों के आधार पर आपको सीधे बैंक खाते में समय समय पर आर्थिक सहायता राशि अंतरित किया जाता है। अतः योजना में, योजना के अंदर कुल मिलाकर एक लाख तीस एक लाख तीस हज़ार रुपये आपको दिया जाएगा पक्का मकान बनाने के लिए, जिसमें आपका पहली किस्त पच्चीस हज़ार, दूसरी किस्त पैंतीस हज़ार रुपये और अंतिम किस्त आपका सत्तर हज़ार रुपये शामिल है इसमें। तो ये जानकारी आपको महत्वपूर्ण है, आपको दे चुके हम। वहीं आपको बता दें कि प्राप्त जानकारी के अनुसार मनरेगा के अनुसार काम करने वाले मजदूरों को निर्धारित राशि के अलावा आपको सत्तर हज़ार भी अलग से प्रदान किए जाते हैं। इस तहत प्रधानमंत्री ग्रामीण योजना के अंतर्गत लाभार्थी को यहाँ पर दो लाख रुपए की यहाँ पर सहायता राशि प्राप्त किया जाता है। इस प्रकार ग्रामीण क्षेत्र में गरीबों के लिए इस योजना का आर्थिक प्रदान करने के लिए अहम भूमिका निभाया है। तो इतना जानकारी आपको दे दिए। अब टॉपिक पे आते हैं कि pm aawas yojana में अब योग्यता क्या होगी, किनको किनको इसका लाभ मिला है या किनको किनको मिलेगा। तो आपको बता दें तो यहाँ पर सरकार द्वारा किए गए मापदंड के अनुसार उम्मीदवार को प्रधानमंत्री आवास योजना की लाभार्थी सूची में नाम उसका सम्मिलित होने होना चाहिए, तभी उसका यहाँ पर आवास मिलेगा जिसका लाभार्थी सूची में नाम होगा। जिन उम्मीदवार को यहाँ पर देख सकते हैं योजना के तहत यहाँ पर अंतर्गत आपको किया जाता है, उनको यहाँ पर तो उनको यहाँ पर परिवार के वार्षिक तीन लाख रुपए से अधिक नहीं होनी चाहिए। निर्धारित आय से यहाँ पर अधिक होना आवेदक के अस्वीकृति कर दिया जाएगा, जिसके यहाँ पर देख तीन लाख रुपये आय होगा तो यहाँ पर अस्वीकृति कर दिया जाएगा। यहाँ पर बीपीएल सूची उम्मीदवार का नाम शामिल होगा तभी उनका नाम लाभार्थी सूची में सम्मिलित किया जाएगा। बीपीएल कार्ड मतलब होता है राशन कार्ड। आवेदन के देख आवेदक के परिवार किसी सदस्य का सरकारी नौकरी यहाँ पर नहीं होना चाहिए, अगर होगा तो ये फॉर्म भी आपका रिजेक्ट हो सकता है, यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है। उसके बाद योजना के लाभ उन्हीं को मिलेगा जिनके पास मक्का मकान सॉरी पक्का मकान या फिर अन्य आवासीय योजना का लाभ न मिला हो। आपको साफ साफ बता दें जिसके पास पक्का मकान है या अन्य योजना का लाभ है उसे नहीं मिलेगा। ग्रामीण लिस्ट कैसे चेक करोगे pm aawas yojana का? तो यदि आपको ग्रामीण लिस्ट आवास के अंतर्गत आवेदन किया था तो सरकार द्वारा जारी की गई लाभार्थी सूची दिए गए चरणों को पालन करोगे तभी आपको मिल पाएगा। आपको नीचे स्टेप बाय स्टेप बताएंगे, बस आपको गूगल क्रोम ओपन कर लेना है और आपको डिस्क्रिप्शन में जो लिंक मिलेगा उस पर आपको क्लिक करके यहाँ पर आ जाना है। यहाँ पर ग्रामीण आप चेक कर पाओगे, ग्रामीण आवासीय को यहाँ पर लिस्ट में नाम सिंपल से आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक करेगा, क्लिक करोगे तो यहाँ पर इसका official website पर पहुँचा दिया जाएगा, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा आपको। तो आपको बता दें अब आपको वेबसाइट के मुख्य पृष्ठ पर दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपके मुख्य पृष्ठ पर जैसे वेबसाइट पर क्लिक करोगे तो आपको सॉफ्टवेयर का ऑप्शन आ जाएगा। उस पर आप जैसे क्लिक करोगे तो आपको नीचे एक ऑप्शन फिर से ओपन होके आ जाएगा, बहुत ऑप्शन आएगा लेकिन वहाँ पर रिपोर्ट भी लिखा होगा, तो उस विकल्प पर आपको क्लिक करना है। प्रदर्शित विकल्प पर क्लिक करने के बाद आपको नए पेज भेज दिया जाएगा। फिर जहाँ पर आपको एच साइज पर आ जाना है, सोशल ऑडिट यहाँ पर रिपोर्ट लिखा होगा उसमें आपको उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा, उसके बाद बेनिफिट डिटेल फॉर वेरिफिकेशन का विकल्प आपके सामने ओपन हो जाए आएगा, उस पर आपको सिंपल सा क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने एक मिस रिपोर्ट का पृष्ठ खुल जाएगा, जहां पर आप आपको राज्य, ब्लॉक, अपना गांव, पंचायत सब कुछ है चयन करना है। उसके बाद भर देना है। उसके बाद आपको pm aawas yojana का बटन पर क्लिक कर देना है, सबमिट कैप्चा सब भर के। क्लिक करते ही आपके सामने आपके गांव का लाभार्थी सूची यहाँ पर ओपन होके आ जाएगा। इस तरह से आप अपना आवासीय मतलब ग्रामीण सूची में अपना नाम देख सकते हैं, आपके आवास लिस्ट में नाम है या नहीं। कुछ इस तरह से आप चेक कर लोगे। आपको चेक करना नहीं आता, बस आपको कमेंट कर देना, मैं आपको एक नए वीडियो बना दूंगा कि कैसे आप स्टेप बाय स्टेप चेक कर पाओगे उसके लिए। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के बाय बाय।